खैर दोस्तों, कह सकते हो कि ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री के अंदर बड़े दिनों बाद रौनक जो है फिर से लौटने वाली है, क्योंकि नए लॉन्चेज जो है वो स्टार्ट हो चुके हैं। जैसे कि आप देख रहे होगे कि Kia Sonet जो है वो एक तरीके से अपना Facelift लेकर के आ गई है। और फ्रंट की अगर हम लोग ग्रिल वगैरह की बात करें तो अच्छी खासी आपको तब्दीली यहाँ से भी देखने को मिलेगी, लाइट वगैरह के अंदर भी। हालांकि एक सिग्नेचर Kia ग्रिल है जो टाइगर नोज आप कह सकते हो इसको, तो यहाँ पर आपको एक थोड़ा सा अच्छा जो है ना वो चेंज दिखाई दे रहा होगा। साइड प्रोफाइल की अगर हम बात करते हैं तो सबसे पहले नोटिस के अंदर ये आते हैं कुछ इस टाइप के अलॉय, 215 16 R16 जो है वो टायर साइज आपको दिया गया है। कुछ एक इसके अंदर और सारी चीज़ें भी बदलाव आई है, एडास वगैरह जो है वो इसके अंदर आ गया है। और वो क्या चीज़ें हैं वो मैं आपको अंदर जा करके बताऊंगा। एक बार मैं पीछे जो है ना वो भी आपको दिखा देता हूं कि टेल लाइट्स वगैरह के अंदर या पीछे के अगर देखते हैं तो किस टाइप का आपको बदलाव देखने को मिलेगा। सबसे जो बढ़िया आपको बदलाव लगने वाला है, देखो बाहर से आगे से जो है ना वो खूबसूरत लग रही थी गाड़ी, अब जो है ये कनेक्टेड टेल लाइट्स जो है ना वो भी आपको देखने को मिलेगी पूरी की पूरी। तो ये रोड के ऊपर ख़ास तौर पर जब रात को आप इसको गाड़ी को देखोगे तो आपको शानदार लगने वाली है। Kia ने बड़ा जोर दिया है कि इस सेगमेंट के अंदर जो है सबसे ज़्यादा फीचर्स प्रोवाइड करने वाली ये गाड़ी है। वो क्या चीज़ें हैं वो आपको अंदर बैठ करके बताएंगे और अंदर का जो इंटीरियर है वो भी आपको दिखाने वाले हैं कि क्या कुछ टाइप का है। हालांकि जो बूट स्पेस है वो I think 382 या 385 है, आपको एग्जैक्ट जो है वो स्क्रीन के ऊपर पता चल रहा होगा कि कितना है। 60-40 जो है वो भी आपको जो है यहाँ पर देखने को मिलेगा, आप खुद देख रहे हैं। अच्छा, अंदर चलने से पहले एक चीज़ बता दूं कि ये एक ऐसी गाड़ी है जो कि पूरे सेगमेंट के अंदर सबसे ज़्यादा इंजन ऑप्शन या वेरिएशंस जो है आपको देती है। वन लीटर जो है आपका टर्बो इंजन मिल जाता है, 1.5 जो है डीजल आ जाता है, और इस बार डीजल जो है वो आपको मैनुअल भी देखने को मिलेगा इसमें। 1.2 NA engine तो आता ही आता है। वो अच्छा खासा वेट है खैर इसके अंदर तो। खैर कुछ ये है आपका टर्बो इंजन जो आपको दिखाई देगा इस टाइप का जो है पूरा। तो जी ये देखो, और ये गाड़ी थोड़ी देर के लिए बंद थी ना पूरे शीशे वीशे, तो इस वजह से काफ़ी गर्मी जो है ना वो हो रखी है अंदर। खैर कोई बात नहीं। तो यहाँ पर जो है देखेंगे आप पूरा का पूरा जो फील है। अब जो है मेन जो है यहाँ पर जो देख रहे हैं इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर वगैरह जो देख रहे हैं, ये 10.25 इंच का दे दिया गया है। पूरी की पूरी इन्फॉर्मेशन जो है ना वो इसके अंदर आपको मिलेगी। अब एडास जो है वो आपको मिलेगा, कम से कम 10 एडास के जो फीचर्स हैं वो इन्होंने उठा करके यहाँ पर कवर करे हैं, और लगभग 25 जो है वो सेफ्टी के फीचर्स आपको देखने को मिलेंगे। कुछ इस टाइप का जो है ये देखिए इंटरफेस इसका देखने को आपको मिलेगा। इसमें पहले भी कोई दिक्कत नहीं थी और अभी भी कोई दिक्कत नहीं है दोस्त, ठीक है। देखने वाली बात ये होगी कि ये गाड़ी आती कितने में है। लगभग जो है वो 20 तारीख से, मतलब कि ये जो 20 तारीख है यहाँ से आपकी बुकिंग्स वगैरह जो है वो स्टार्ट हो जाएंगी गाड़ी की। चाबी जो है वो काफ़ी जो है ये शुरुआत से अट्रैक्टिव जो है ना वो बनाते हैं। खुद देख पा रहे होंगे कि किस टाइप की जो है वो चाबी आपको देखने को मिलती है। और इंटीरियर की क्वालिटी की अगर मैं बात करता हूं तो ख़ास तौर पर जो ये जो है ना बेज और ब्लैक का जो कॉम्बिनेशन जो दिया है ना वो आपको काफ़ी प्रीमियम लगने वाला है, ठीक है। आप, मैं तो कहता हूँ एक बार जा कर के देखिए शोरूम के अंदर, आपको लुभाएगी ये चीज़ें, ठीक है। क्योंकि अगर आपकी गाड़ी के अंदर इस टाइप का कॉम्बिनेशन नहीं भी है ना तो भी मैं कहूँगा कि आफ्टर मार्केट भी जा कर के ये वाला जो कॉम्बिनेशन है आप अपनी गाड़ी के लिए करवा सकते हैं। यस मैन, ये काफ़ी अच्छा रिच लुक देता है इसको।
ठीक है। सनरूफ इस सेगमेंट के अंदर जो है वो इतनी ही बड़ी आती है मेरे ख्याल से, इन्होंने फिर भी दी तो है। वैसे बात सनरूफ की अगर कर लेते हैं तो देखिए सेगमेंट के अंदर जो गाड़ियाँ आ रही हैं वो लगभग इतनी ही बड़ी है, मीन मतलब कि इससे भी थोड़ी सी छोटी सनरूफ हमने देखी है वैसे तो, लेकिन इसकी डिसेंट साइज की है। ग्लो बॉक्स जो है वो आपको अच्छा खासा मिलने वाला। हमने पूरी जो सीट जो है ना वो आगे कर रखी है ताकि आयुष जो है अच्छे से कैमरे के साथ में जो है पीछे बैठ सके, मूवमेंट वगैरह कर सके। ये मैनुअल वेरिएंट है। डीजल के अंदर भी मैंने आपको बता दिया कि मैनुअल जो है अब अवेलेबल हो गया है। हम लोगों की शिकायत यही रहती थी कि यार डीजल के अंदर जो है मैनुअल वगैरह नहीं देते, तो जिनको अब चाव है ना भगाने का, थोड़ा सा जूझा करने का, मज़े लेकर के चलाने का, वो अब एकदम से खुश हो जाएंगे। खैर यहाँ पर जो है वो आपका स्टोरेज बॉक्स दिया गया है, यहाँ पर जो है आपका एयर प्यूरीफायर जो है वो दिया गया है। ख़ास तौर पर दिल्ली एनसीआर के अंदर इसकी आज के दिन हमें ज़रूरत काफ़ी महसूस होती है, ठीक है, क्योंकि ये AQI को काफ़ी कम कर देता है। वैसे तो होती नहीं है भाई। अब मैं आपको दिखाने वाला हूँ, देखिए कुछ इस टाइप का जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छा ये लग रहा है। इनफैक्ट मेरे को इससे भी ज़्यादा फील जो है ना इसकी अच्छी आ रही है, ठीक है, मतलब उसकी भी अच्छी है वैसे, ठीक है। आप देख रहे हैं यहाँ पर ये सारी चीज़ें जो है, ये बता रहा मैं यहाँ पर जो है वो स्विच कर रहा हूँ यहाँ से, ठीक है। अब यहाँ से आप ऊपर नीचे भी कर सकते हो इनको यहाँ से, ठीक है। तो ये सारे फीचर्स जो है आपको देखने को मिलेंगे। खैर बैटरी डिस्प्ले वार्निंग तो खैर ज़रूर से ज़रूर देगा ये। ये जो है ये है आईएमटी वाला चीज़ है, ये आईएमटी है। मैं देखना देख करके बताने वाला था आपको कि क्लच कितना लाइट है, लेकिन इसके अंदर क्योंकि क्लच जो है वैसा है तो आपको ये आईएमटी वेरिएंट है। खैर गियर वगैरह जो है वो काफ़ी स्मूथ आपको देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों ये था आज का हमारा वीडियो, उम्मीद करते हैं आपको पसंद आई होगी। Kia Sonet भी हम लोगों को तो काफ़ी अच्छी लगी। और दूसरी चीज़ ये भी आपको बताना था कि भैया अब इसके अंदर 360 कैमरा भी आ गया है, जो कि आपको बताना मैं भूल गया था, ठीक है। तो मिलते हैं ऐसे किसी नेक्स्ट वीडियो के अंदर इसी मैसेज के साथ कि अगर आप फोर व्हीलर चलाते हैं तो सीट बेल्ट जरूर डालना, टू व्हीलर अगर चलाते हैं तो हेलमेट जरूर पहनना। जय हिंद, जय भारत।